Okay, तो अभी तक हम लोग हैश फंक्शन के डेफिनेशंस पढ़ चुके हैं और हैश फंक्शन पर अटैक भी डिस्कस कर लिए, लेकिन अभी तक हमने कोई भी हैश एल्गोरिथम नहीं डिस्कस किया है। सो आज हम लोग Secure Hash Algorithm डिस्कस करेंगे। That is a standard actually, NIST ने इसको डेवलप किया था and it is still standard. Okay, so before going into the uh, technical details of this algorithm, we will uh, need to see its history actually. Okay, so let's talk about that history in brief. So actually SHA के साथ टाइम से ही काफ़ी सारी एल्गोरिथम्स भी हैश के तौर पर एज ए ऑप्शंस अवेलेबल थी, बट that टाइम धीरे धीरे करके बहुत सारी एल्गोरिथम्स जो ना up to 2005 it has been identified कि they those algorithm became proved, they those algorithm proved to be unsecure. So SHA was the only candidate जो कि that time तक सिक्योर बचा हुआ था, and SHA was developed by NIST। आपने नाम सुना होगा इसका, कई बार हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। इट इज एन और agency of American America. This is called National Institute sorry Science and Technology. So ये टेक्निकल स्टैंडर्ड्स डेवलप करती है एंड uh, कई टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजीज को स्टैंडर्डाइज भी करती है। National Institute of Standards and Technology. Okay, so this is an organization of American or uh, actually is associated with America, and uh, this algorithm SHA was developed by NIST in uh, 1993, you can say, because in 1993 it was announced as a standard by NIST and it was published in FIPS 180. ये एक FIPS 180 actually is a uh, standard document of America, uh, जिसमें कि इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग स्टैंडर्ड्स को रखा जाता है। This is called Federal Information Processing Standard. Okay, Now initially जो SHA आया उसे बाद में SHA 0 के नाम से भी रेफ़र किया गया है, जो 93 में आया था, लेकिन इसमें कुछ वीकनेस आइडेंटिफाई हुई, तो दो साल बाद एन आई एस टी ने एक और uh, इसका मॉडिफिकेशन रिलीज किया इन 1995, जिसे बाद में नाम दिया गया SHA 1। Okay, क्योंकि SHA 0 में कुछ उनको वीकनेस आइडेंटिफाइड हुई थी, और फिर जो डॉक्यूमेंट था इसका जो वर्जन उसको नाम दिया गया, sorry, F I P S, F I P S one eighty one. ठीक है, ये तो था 95 में। ओके, now ये जो एल्गोरिथम है SHA, we will talk about the technical details of this algorithm. So ये एम डी फाइव से मिलती जुलती थी। हाँ, तो SHA 1 का जो डिज़ाइन था वो एम डी फाइव से मिलता जुलता था, लेकिन एम डी फाइव भी जो है ना उस uh, कुछ टाइम uh, बाद अनसिक्योर प्रूव हो गई, तो पीपल स्टार्ट थिंकिंग that कि हो सकता है SHA में भी uh, वैसे ही कोई वीकनेस नियर फ्यूचर में आइडेंटिफाई हो। Okay, so SHA 1 actually one sixty bit का आउटपुट जनरेट करता था, तो that means आपको अगर बर्थडे अटैक इस पर लगाना है तो आपको टू की पावर एट्टी ऑपरेशंस करना पड़ेंगे। That was assume to be safe that time. लेकिन बाद में एन आई एस टी ने एक और रिवाइज्ड वर्जन इसमें इशू किया, जिसमें उन्होंने वन एट टू थाउजेंड टू में SHA 1 को फर्दर रिवाइज किया 2002 में, एंड उसमें कुछ डिफरेंट वेरिएंट्स ऐड किए जिससे जो डिफरेंट डिफरेंट हैश वैल्यूज जो है लेंथ की हैश वैल्यू जनरेट कर सकते हैं, लाइक 256, क्योंकि SHA 1 पहले इनिशियली जो है 168 बिट का ही हैश वैल्यू देता था, तो और वेरिएंट बाद में ऐड किए गए 256, then 384 and 512। सो इनको नाम दिया गया SHA 256, SHA 384 and SHA 512। ठीक है, इस जो वेरिएंट्स आए they were referred as SHA 256, SHA 384 and SHA 512. 1 minute. So these were the variants that was introduced, and, uh, uh, collectively इन सबको बोला गया SHA 2.
एंड uh, जो फर्दर uh, जो नया डॉक्यूमेंट जिसमें इनको मेंशन किया गया तो उस डॉक्यूमेंट को भी नया नाम दिया गया, वो था F I P S one eighty two. ठीक है, this is, यहाँ पे आपको कुछ नहीं लिखना है, स्पेस नहीं है, स्पेस है ओनली। ओके, तो SHA 2, अ, भी SHA 1 से इंस्पायर्ड था। अ, एक बाद में इसमें फिर, अ, 2008 में इसको और रिवाइज किया एन आई एस टी ने, और एक और 224 बिट का वर्जन ऐड किया। 224 bit version was added, added in 2008, sorry. Okay, and जो नया अब जो स्टैंडर्ड था उसको, अ, अ, F I P S one eighty, sorry बार बार मैं हाइफन लगता है, F I P S one eighty and three में पब्लिश किया गया। ठीक है, तो आप देख सकते हैं SHA 2 में कितने वेरिएंट्स हैं। SHA 2, uh, nowadays currently use होता है क्योंकि SHA 1 में, uh, 1 को, uh, एन आई एस टी ने डिसाइड कर लिया था कि it should be phased out. ठीक है, एंड, uh, क्योंकि 2005 के आसपास, uh, जो है ना एन आई एस टी ने डिसाइड किया कि SHA 1 में कुछ वीकनेसेस हैं, क्योंकि एम डी फाइव में वीकनेस, uh, प्रूव हुई थी, फाइंड आउट हुई थी, तो N I S T decided to phase out S H A two, uh, sorry, SHA 1, and it was, uh, thinking that SHA 2 should be adopted up by 2010. Hmm? So SHA को हटा करके 2010 तक एन आई एस टी का प्लान था कि 10 तक SHA 2 को हम यूज करना शुरू कर दें। ओके, सो फेज वाइज, uh, ध्यान रखना है, कोई भी एल्गोरिथम होती है एक बार में सडनली उसको रिमूव नहीं किया जाता है, तो रिमूवल जो होता है वो जनरली फेज वाइज या टाइमली किया जाता है, धीरे धीरे करके, क्योंकि, uh, system nobody will, uh, we agree to make sudden changes, क्योंकि लोग, uh, अपने सॉफ्टवेयर्स और हार्डवेयर्स में काफ़ी इन्वेस्ट करते हैं, तो वो सडनली लोग, uh, चेंज नहीं करते हैं। ओके, तो 2005 में एन आई एस टी ने इंटेंशन क्लियर कर दिया था, लेकिन it happened that के कुछ समय बाद ही उसके कुछ, uh, सम एक ग्रुप ऑफ रिसर्चर्स ने एक अटैक, uh, दिखाया एन, uh, SHA 1 पर। वो जो अटैक है, uh, वो कॉलिजन आइडेंटिफाई कर सकता था, और कॉलिजन आइडेंटिफाई करने के लिए उनको केवल 2 की पावर, अ, 69 ऑपरेशंस जो है रिक्वायर्ड थे।
ओके, और, अ, सो आप देख सकते हैं कि ये जो अटैक है 160 बिट का जो SHA एल्गोरिथम थी, तो वैसे जनरली उसमें जो ऑपरेशंस रिक्वायर्ड थे वो टू की पावर एट्टी रिक्वायर्ड थे, और जो कि अज्यूम किया जाता है कि it is a safe value. इतने ऑपरेशंस आपको अगर अटैकर को करना पड़ेंगे तो आपकी एल्गोरिथम सेफ है, क्योंकि इतने ऑपरेशंस परफॉर्म करने, अ, अ, करना इनफीजिबल टास्क होगा और, अ, you can say impossible task होगा। तो, अ, बट, अ, जो SHA-1 पर जो अटैक, अ, बाद में, अ, जो रिसर्चर्स की टीम ने दिखाया वो टू की पावर सिक्सटी नाइन ऑपरेशंस ही, अ, उसको रिक्वायर्ड थे। Okay, so that's why, uh, timely उन्होंने SHA-1 को 2005 में ही जो ना फेज आउट करने का मन बना लिया, तो that was their good decision. उन्होंने एडवांस में ही, अ, SHA-1 को फेज आउट करके SHA-2 इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। हम्म। So SHA-2 algorithm is being used nowadays and, uh, again हालांकि SHA-3 का भी अराइवल हो गया है, SHA-3 has been adopted again, standard के तौर पर, uh, आइडेंटिफाई हो गई है, but SHA-2, uh, still secure है, so people are using SHA-2 till, till date. Okay, now let's talk about the variations that is available with SHA. सबको नहीं आ रहा है या आप ही को नहीं आ रहा है? आपको सबको साउंड आ रहा है? ओ सॉरी, नेटवर्क गया। ओके, तो, अ, जो SHA स्टैंडर्ड है उसमें जैसा कि मैंने आपको बताया कि SHA-2 जो करंटली है उसमें कई हाँ स्क्रीन नहीं आ रहा। Okay okay, oh I forgot to share, sorry. हम्म, सबको विजिबल है slides? Okay, so SHA-2 जो स्टैंडर्ड है, अ, उसमें, अ, या you can say that SHA में कई सारे वेरिएंट्स हैं। You can see that SHA-1, SHA-1 में अगर देखें तो मैसेज डाइजेस्ट जो है आपका हैश वैल्यू है उसका साइज 160 बिट था। Then, अ, जो इनपुट मैसेज आप, अ, फीड कर सकते थे एल्गोरिथम को हैश वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए, उसका मैक्सिमम साइज 2 की पावर 64 था। तो ये जो सारे नंबर्स हैं बिट्स में ध्यान रखना है, तो 2 की पावर 64 बिट्स था। ब्लॉक साइज, तो ब्लॉक मतलब कितना बड़ा चंक जो ना आपकी एल्गोरिथम, अ, एक एक करके प्रोसेस करेगी। तो मैसेज जो है, मैसेज का साइज तो इतना हो सकता है, लेकिन पूरे मैसेज को वो एक साथ प्रोसेस नहीं करती है एल्गोरिथम। कोई भी एल्गोरिथम ब्लॉक सिफर जितने भी हैं वो एक ब्लॉक यूज करते हैं, एक ब्लॉक साइज इस्तेमाल करते हैं। ओके, तो वो ऑब्वियसली ये जो मैसेज आप इनपुट करेंगे जो जिसका मैक्सिमम साइज इतना हो सकता है, तो आपकी एल्गोरिथम उसे block by block, block by block process करेगी। That means पहले ब्लॉक में डिवाइड किया जाएगा, then process किया जाएगा। वर्ड साइज जो है एल्गोरिथम में SHA one by thirty two bit का था and number of steps eighty round थे actually. Okay, then SHA जो टू ट्वेंटी फोर, अ, जो वेरिएंट है SHA में, तो उसमें जो साइज है सेम है, अ, ऑल पैरामीटर्स आर सेम, केवल जो है नंबर ऑफ स्टेप्स डिफरेंट है। SHA two fifty six, then इसमें मैसेज डाइजेस्ट का साइज ऑब्वियसली 256 बिट का है, क्योंकि ये ज़्यादा ज़्यादा सिक्योरिटी आपको ऑफर कर रहा है, बिट साइज बढ़ गया है, तो obviously this is more secure. Input, uh, size same है, ब्लॉक साइज भी सेम है, वर्ड साइज भी सेम है और नंबर ऑफ स्टेप्स भी SHA 224 के इक्वल है। Then SHA 384 में अगर आप देखें तो, अ, इसमें आप, अ, बाकी पैरामीटर्स, अ, चेंज हो गए हैं। टू की पावर 128 मैक्सिमम साइज है, that means ये ज़्यादा बड़े मैसेज का हैश निकाल सकती है। ब्लॉक साइज भी आपका बदल गया है, वो 1024 बिट का हो गया है। एंड then, अ, वर्ड साइज आपका 64 बिट का है, तो जो मॉडर्न प्रोसेसर्स हैं उनके लिए ये ज़्यादा सूटेबल है। एंड, uh, नंबर ऑफ राउंड्स जो है वो 80 हैं। एंड SHA 512 जो हम डिस्कस करेंगे अभी थोड़ी देर में, तो SHA 512 में ऑब्वियसली हैश वैल्यू का साइज 512 बिट्स है, मैक्सिमम जो साइज अलाउड है वो, अ, टू की पावर 128 बिट है, that means very very large message allowed है। एंड, uh, ब्लॉक साइज जो है 1024 बिट होगा, uh, वर्ड साइज 64 बिट है एंड नंबर ऑफ स्टेप्स जो है 80 रिक्वायर्ड है। ओके, तो ये है आपका SHA के डिफरेंट जो वेरिएंट्स हैं उनके पैरामीटर्स का कंपैरिजन। ओके, नाउ हम आते हैं, सो, अ, अब हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं एल्गोरिथम वो एक ही वेरिएंट डिस्कस कर रहे हैं, SHA 512। हम्म? तो SHA, अ, का जो भी वेरिएंट होगा उसमें सबसे पहले, अ, अ, आपको मालूम है कि वेरिएबल मैसेज साइज अलाउड है, तो जो भी मैसेज आएगा पहले आपकी एल्गोरिथम उस मैसेज को क्या करेगी, जो भी ब्लॉक साइज होगा उसके अकॉर्डिंग चंक्स में ब्रेक करेगी। अगर ब्लॉक साइज 520, 512 बिट का है तो 512 बिट के ब्लॉक में डिवाइड किया जाएगा। अगर आपका ब्लॉक साइज ऑब्वियसली 1024 बिट का है तो जो चंक्स बनेंगे वो 1024 बिट के बनेंगे। तो ये जो एग्जाम्पल है वो SHA 512 का है, तो उसमें ब्लॉक साइज 1024 बिट का इस्तेमाल होता है। तो आपकी जो, अ, जो मैसेज है टोटल मैसेज, सबसे पहले उसमें क्या किया जाता है कि मैसेज की लेंथ अपेंड की जाती है। ओके, नाउ चूंकि मैसेज का जो साइज है वन जी जरूरी नेसेसरी नहीं है वो 1024 बिट का मल्टीपल हो, तो आपको कुछ पैडिंग बिट्स लास्ट ब्लॉक में ऐड करना पड़ सकती हैं। हम्म, तो वो पैडिंग बिट्स आपकी, आ, आ, तो 128 बिट का जो है ना लास्ट ब्लॉक जो होगा उसमें, आ, 128 बिट आपका साइज जो है, आ, इसने ले लिया। मैसेज के साइज को आप स्पेसिफाई करेंगे कि मैसेज की लेंथ कितनी है, तो 128 बिट बची हुई एट, 896 जो मैसेज बिट्स हैं वो आप पैडिंग कर सकते हैं। सो, हम्म, एंड ध्यान रखना इसमें जो मिनिमम साइज है पैडिंग का, पैडिंग नेसेसरी है, चाहे साइज एग्जैक्टली 1024 का मल्टीपल हो लेंथ को मिला करके या ना हो, padding is always necessary. So एक बिट का मैक्सिमम मिनिमम पैडिंग होगा और मैक्सिमम जो साइज होगा पैडिंग का वो 1024 बिट होगा। ठीक है, So whatever is there, तो आपकी जो एल्गोरिथम है मैसेज को चंक्स में ब्रेक कर देगी और लास्ट चंक में क्या रहेगा, मैसेज की लेंथ साथ में रहेगी। तो ऑब्वियसली यहाँ पर 896 का स्पेस बचेगा, तो आपकी पैडिंग 896 बिट तक भी जा सकती है और कुछ आपका डेटा होगा, है ना। सो टोटल मिलाकर के लेंथ हो जाएगी 1024 बिट। एंड आपकी जो एल्गोरिथम है वो कैसे प्रोसेसिंग करेगी, सबसे पहले आपके जो एल्गोरिथम है उसको एक इनपुट दिया जाता है, that is called initial vector I B, या आप उसे एच जीरो भी बोल सकते हैं। एंड, uh, इस, एल्गोरिथम में एक बफर इस्तेमाल किया जाता है जिसका साइज होता है 512 बिट का, ठीक है। सो ये बफर एक्चुअली एक रजिस्टर है, एट, एट सिक्सटी फोर बिट के रजिस्टर्स का ग्रुप है। ओके, 64 बिट के 8 रजिस्टर्स हैं, तो आप देखेंगे sixty four into eight five hundred twelve हो जाएगा। तो इट इज एक्चुअली ये जो एच वन एच टू जो एच एन दिखाए गए हैं, these are stored in a buffer, और वो बफर क्या है, 8 रजिस्टर्स का ग्रुप है और हर रजिस्टर 64 बिट का एक, अ, रजिस्टर है, ठीक है। रजिस्टर आप जानते हैं, इट इज ए हार्डवेयर। तो, अ, जो आपके जो रजिस्टर्स हैं उसमें इंटरमीडिएट रिजल्ट्स रहेंगे। सबसे पहले जो इनपुट आएगा वो एच जीरो होगा। एक मिनट,
नमामि शमीशा।
ओके। तो, अ, जो रजिस्टर है आपका 64 बिट के 8 रजिस्टर्स हैं और उसमें आपके हैश के जो इंटरमीडिएट जो रिजल्ट्स आएंगे वो उसमें स्टोर रहेंगे। और इनपुट जो होगा आपका सबसे पहला वो एक इनिशियल वेक्टर के तौर पर हम, अ, इनपुट करते हैं, जिसे हम एच जीरो भी कहेंगे। हम्म। नाउ आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो एल्गोरिथम है वो कैसे प्रोसेस कर रही है कि आपका जो, अ, there is a function F, we will discuss कि एफ क्या है। उस फंक्शन को आप मैसेज इनपुट कर रहे हैं 1024 बिट का और ये आपका इनिशियल वैल्यू चली गई। ये दोनों को प्रोसेस करने के बाद एफ एक आउटपुट जनरेट करेगा, वो आउटपुट आपका एच जीरो के साथ ऐड होता है। ओके, ये एफ का जो आउटपुट आएगा उसको वापस से एच जीरो के साथ ऐड करते हैं और ये एडिशन टू की, सिक्सटी फोर बिट का एडिशन है और टू की पावर सिक्सटी फोर मॉडुलो एडिशन होता है। ओके, और एडिशन के बाद जो भी रिजल्ट आएगा that will become H one, और एच वन अगेन, अ, इनपुट कर दिया जाएगा एफ को। एंड और अब एफ में दो इनपुट आ रहे हैं, H one and M two. Okay, H one और एम टू के प्रोसेसिंग के बाद यू, अ, कुछ आउटपुट आएगा, उसे वापस से एच वन के साथ ऐड किया जाता है। ओके, टू की, टू की पावर सिक्सटी फोर बिट के, अ, जो मॉडुलो एडिशन के साथ में, और एच टू आएगा, एच टू अगेन इस तरीके से आगे फीड होगा और, अ, आगे जो एफ होगा उसमें एम थ्री और एच टू प्रोसेस होंगे एंड सो ऑन, और दिस प्रोसेस विल कंटिन्यू। और आखिर में एच एन माइनस वन जो होगा, एच एन माइनस वन और आपका last message block M N जो है एफ को जाएंगे और जो आउटपुट आएगा उसको वापस एच एन माइनस वन के साथ ऐड किया जाएगा और आपको जो आउटपुट मिलेगा H N, this will be the final hash code. 512 bit का जो आउटपुट है, this will be the final hash code. So अभी विल सी दैट कि ये एफ क्या है actually, how this F, uh, how this F works.
ओके, सो इससे पहले आ, ये आप कह सकते हैं this is complete F. Now ये जो एफ है इसके इसमें टोटल 80 राउंड्स हैं। आप देख सकते हैं round 0, round 1 and so on, round T and so on, round 79। Okay, now ये जो राउंड है ये राउंड में आप देखेंगे इनपुट्स हैं आपके A B C D E F G H, और ये A B C D E F G H क्या है, ये 8 रजिस्टर्स हैं, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे बात की थी कि 8 रजिस्टर्स इस एल्गोरिथम में होते हैं और हर रजिस्टर का साइज 64 बिट का होता है। तो A is a 64 bit register, B is also a 64 bit register and so on. तो यहाँ पर उनके कंटेंट्स को, इनिशियल जो कंटेंट्स हैं उनको A B C D E F G H से रिप्रेजेंट किया गया है। ओके, now ये जो रजिस्टर्स हैं आ, इसका इनिशियलाइजेशन जो करते हैं हम उन वो वैल्यूज को भी हम A B C D E F G से ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और ये जो वैल्यूज हैं ये एक खास वैल्यूज हैं, ठीक है। ये वैल्यूज कैसे डिराइव करते हैं, आपके जो इनिशियल 8 प्राइम नंबर्स जो हैं, first 8 prime numbers, first 8 prime numbers कौन कौन से होंगे आप काउंट कर लीजिए। 2 पहला प्राइम नंबर, अगला prime number 5, then 7, then 11 and so on. So total 8 जो प्राइम नंबर्स हैं इनिशियल आपके, उन प्राइम नंबर्स का हम क्या करते हैं, स्क्वायर रूट लेते हैं। और ऑब्वियसली प्राइम नंबर का जब आप स्क्वायर रूट लेंगे तो एक इंटीजर आपको स्क्वायर रूट में नहीं मिलेगा, you will get a real number. तो वो जो रियल नंबर मिलेगा उसका जो फ्रैक्शनल पार्ट है उसका हम 64 बिट रिप्रेजेंटेशन लेते हैं और उसे हम इस रजिस्टर में रखते हैं। सो जो 2 के स्क्वायर रूट का जो फ्रैक्शनल पार्ट है उसका जो 64 बिट का रिप्रेजेंटेशन आएगा वो ए में रहेगा। Then 3 का स्क्वायर रूट लेने से जो फ्रैक्शनल पार्ट आएगा उसका 64 बिट रिप्रेजेंटेशन बी में रहेगा एंड सो ऑन, ठीक है। सी में 5 का स्क्वायर रूट का फ्रैक्शनल पार्ट रहेगा, इसमें डी में आपका 5 के बाद अगला 7 है तो 7 का स्क्वायर रूट का फ्रैक्शनल पार्ट रहेगा 64 बिट फॉर्म में एंड सो ऑन। तो ये जो इनिशियलाइजेशन है आपका, ये एच जीरो आप इसे बोल सकते हैं, जो फर्स्ट में जैसे मैंने कहा इनिशियल वेक्टर। तो ये जो वेक्टर है ये एक्चुअली रैंडमाइजेशन ऐड करता है, क्योंकि आपका जो फ्रैक्शनल पार्ट है वो एक तरीके से एक तरीके से एक रैंडम सीक्वेंस होता है। तो ये रैंडम सीक्वेंस से हम इसे इनिशियलाइज करते हैं, ठीक है। हालांकि ये हर बार फिक्स रहेगा, इसी सीक्वेंस से हमें इनिशियलाइज करना है, लेकिन इसमें जो बिट्स होंगे ना वो उसमें रैंडमाइजेशन की प्रॉपर्टी होगी, वो उसमें ऐसा नहीं होगा कि 1 ज़्यादा है या 0 कम है, समथिंग लाइक that. तो एक रैंडम काइंड ऑफ सीक्वेंस होगा, you can say that. So ये आपके जो प्रोसेसिंग है पूरी उसमें रैंडमाइजेशन इंट्रोड्यूस करता है। ओके, सो ये जो रजिस्टर्स हैं ये राउंड 0 को गए, राउंड 0 से जो आउटपुट आएगा वो राउंड 1 को चला जाएगा, राउंड 1 से जो आउटपुट आएगा वो राउंड 2 को चला जाएगा एंड सो ऑन। और आखिर में जो राउंड 80 नंबर वाला है, 79 इसका सीक्वेंस है क्योंकि 0 से है, तो राउंड 80 में 79 का जो भी आउटपुट आएगा वो आ जाएगा। और इस राउंड का जो आउटपुट है उसे हम ऐड करते हैं प्रीवियस जो इनपुट था उसके साथ में, ठीक है, एच आई माइनस वन जो होगा, तो एच आई आपका जनरेट होगा, तो यहाँ राउंड से जो आउटपुट आ रहा है और एच आई माइनस वन वापस आपने इनको सबको ऐड कर दिया। ये भी 512 बिट का है, आउटपुट भी 512 बिट का है, इनको आपने ऐड कर दिया और जो एडिशन होगा टू की power six two sixty four model addition होगा। ओके, और इससे आपको एच आई मिलेगा एंड ये प्रोसेस कंटिन्यू रहेगी। अब एच आई फीडबैक होकर जाएगा, अगला एच आई प्लस वन आएगा एंड सो ऑन। ठीक है, now her round को आप देखेंगे दो इनपुट्स जा रहे हैं साथ में, इनके अलावा वो है डब्ल्यू जीरो। सो ये वेट्स हैं, ये आप वेट्स आपके 64 बिट के वेट्स हैं, ये आपके मैसेज से डिराइव किए जाते हैं। We will see that कि ये कैसे डिराइव होते हैं। Okay, so W zero, W one, W two and so on, W seventy nine, all weights are derived from the messages. इसके बाद K zero, K one, K two and so on, K seventy nine, ये एट्टी राउंड कॉन्स्टेंट्स हैं और ये जो राउंड कॉन्स्टेंट्स हैं ये डिराइव किए जाते हैं इनिशियल 80 प्राइम नंबर्स से। कैसे? जो आपके फर्स्ट 80 प्राइम नंबर्स हैं, 2, 3, 5, 7, 11, 13 and 17 and so on, 23, है ना। तो ये जो फर्स्ट 80 प्राइम नंबर्स हैं आप उन्हें लेंगे और उनका अब आप क्यूब रूट निकालते हैं। ठीक है, तो के जीरो ओबियसली टू से जनरेट हुआ है, के वन आपका थ्री से जनरेट होगा, के टू फाइव से जनरेट होगा एंड सो ऑन। तो ये जो 80 नंबर्स हैं ये कैसे जनरेट हो रहे हैं? जो 80 आपके इनिशियल प्राइम नंबर्स हैं उनका हमने क्यूब रूट लिया, क्यूब रूट का जो फ्रैक्शनल पार्ट है उसको हम ले लेंगे 64 बिट के रिप्रेजेंटेशन में और वो आपके राउंड कॉन्स्टेंट्स होंगे। तो ये राउंड कॉन्स्टेंट फिक्स हैं। ओके, सो ये राउंड कॉन्स्टेंट्स आपके अलग-अलग राउंड्स में जाते हैं इनपुट के तौर पर, और ये एक्चुअली सोर्स ऑफ रैंडमनेस है जो आपके हैश फंक्शन में रैंडमनेस इंट्रोड्यूस करते हैं। तो ये तो हो गया आपका, आ, आप कह सकते हैं राउंड फंक्शन, लेकिन इंडिविजुअल राउंड की जो स्ट्रक्चर है वो हमें देखनी है। सो इंडिविजुअल राउंड की जो स्ट्रक्चर है वो आपके इस डायग्राम में शो की गई है। ओके, तो इसमें कुछ फंक्शंस इस्तेमाल हुए हैं। आ, so I have to write them, then we will come to the diagram actually. So इसमें आप देखेंगे कि ये जो फंक्शन है, तो जो राउंड फंक्शन है आपका, उसमें जो राउंड है इंडिविजुअल, तो राउंड में इनपुट है आपका A B C D E F G H और आउटपुट भी A B C D E F G H है। लेकिन ये A B C D E F G H actually कुछ इनपुट्स एज it is यहाँ ट्रांसफर हो जाते हैं। जैसे आप देखेंगे बी सी डी और एफ जी एच ये एज it is आ जाते हैं, केवल दो इनपुट्स सब्सटीट्यूट होते हैं, ए और ई। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो पूरा स्ट्रक्चर है, ये जो आप सेट ऑफ थिंग्स देख रहे हैं, जो चीज़ें देख रहे हैं, फंक्शंस देख रहे हैं, एम ए जे लिखा हुआ है, majority, then C H, sigma, ये एडिशन है। तो ये जो ऑपरेशंस हैं, ठीक है, ये डब्ल्यू टी आपका वेट है, then round constant है। तो ये जो ऑपरेशंस हैं ये मिलकर के सब्सटीट्यूशन परफॉर्म कर रहे हैं और सब्सटीट्यूशन केवल और केवल अल्टीमेटली ए और ई पर परफॉर्म होता है, बाकी इनमें परम्यूटेशन है। तो आप देखेंगे बी में जो इनपुट आया हुआ है वो ए है एक्चुअली, तो ए आपका बी में चला गया है एंड बी आपका सी में चला गया है, सी डी में चला गया है एंड ई एफ में चला गया है, एफ जो है आपका जी में चला गया है, ओके, और जी एच में चला गया है। तो एक तरीके का एक परम्यूट आपने बिट्स को एक तरीके से परम्यूट कर दिया है, ऑर्डर बदल दिया है इनपुट का, लेकिन दो इनपुट्स हैं केवल ए एंड ई ऐसे हैं जो एक्चुअली सब्सटीट्यूट होते हैं with the help of the set of operations. Okay, so यहाँ पे uh, ये जो सेट ऑफ ऑपरेशंस हैं इसमें यहाँ पे जो आउटपुट आ रहा है ये ये can you you can see that this cursor, this is known as T one. तो I will write the formula of T one. तो ये जो प्रोसेसिंग होके आ रहा है that means sigma हुआ ई के ऊपर, ई uh, जो है सिग्मा ऑपरेशन परफॉर्म किया है, then आपने सी एच ऑपरेशन परफॉर्म किया है ई एफ जी पर, एंड एच uh, में आपने एच को सी एच के आउटपुट के साथ ऐड किया, then ये जो आउटपुट आया उसे सिग्मा के आउटपुट के साथ ऐड किया, then उसमें डब्ल्यू टी ऐड किया, then के टी ऐड किया, और जो कुछ आउटपुट आया this output is called T one. Okay, so I I can not write here actually, but you can see that here it is the this output is called T one and यहाँ जो आउटपुट आने वाला है that is called T two. So I will write the equation of these T one T two for you. Book में भी है, आप चाहें तो बुक में uh, इन इक्वेशंस को देख सकते हैं और डायग्राम से समझने की कोशिश कर सकते हैं। सो टी वन जो है आपका है, जैसा कि मैंने कहा था कि एच प्लस सी एच एक फंक्शन है, अभी मैं बता, बताता हूँ कि सी एच क्या है। इसको तीन इनपुट रिक्वायर्ड होते हैं, ई एफ जी, then एक फंक्शन आपका सिग्मा था, सिग्मा का ये नोटेशन है one five hundred twelve and E. तो ये सिग्मा ऑपरेशन ई पर परफॉर्म हो रहा है और अभी we will talk about this कि ये वन का और फाइव फाइव हंड्रेड ट्वेल्व तो साइज है इसलिए लिखा हुआ है, ब्लॉक साइज है, वन का मीनिंग है कुछ, ठीक है, I will tell you the meaning. Then W T ये आपका वेट है, मैसेज शेड्यूल से आता है, के टी आपका राउंड कांस्टेंट है, ठीक है। तो इससे टी टी वन कैलकुलेट होता है। तो आप देख सकते हैं मैंने आपको बताया था कि T one, let me come back to the diagram, T one में आपका क्या है, H plus C H, C H को आपने ई एफ जी इनपुट किया है, तो आप देख सकते हैं जो मैंने लिखा है C H E F G. Then आपका एक समेशन ऑपरेशन था, यह है समेशन जिसको आपने ई इनपुट किया है और जो आउटपुट आएगा वो आपका सी एच के आउटपुट के साथ ऐड होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वो लिखा हुआ है सी एच के आउटपुट और एच और सी एच का जो आउटपुट है उसके साथ ये ऐड होगा। Then आपका डब्ल्यू टी और के टी ऐड करना है, तो डब्ल्यू टू और के टी ऐड किया तो आपको जो टी वन मिल गया। Then एक और पैरामीटर कंप्यूट होता है, इंटरमीडिएट रिजल्ट आप कह सकते हैं, टी टू। टी टू का फॉर्मूला है सिग्मा जीरो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व ए, ये एक ऑपरेशन है actually, plus M A J, इसमें इनपुट है आपका ए बी सी। हम्म, then बाकी जो मैंने बताया कि ये बाकी तो शिफ्टिंग होती है, एच आपका एक्चुअली जी से आता है, अ, अ, और जी आपका एफ से आता है, एफ ई आता है, ये इनपुट साइज है, ई आपका एफ में चला जाता है, और ई जो है आपका डी प्लस टी वन से कंप्यूट होता है। तो ये टी वन जो है ना ये आएगा, उसमें आप डी जो भी रजिस्टर का कंटेंट है वो ऐड करेंगे तो आपको नया ई मिल जाएगा। एंड नया डी आपका सी है, C is equal to B है, एंड बी एक्चुअली ए के इक्वल है क्योंकि ए का कंटेंट बी में आता है। और then नया जो ए कंप्यूट हो रहा है वो आपका T one plus T two से कंप्यूट होता है। तो ये सेट ऑफ फॉर्मूलेज हैं, ये आपको रिमेंबर रखना पड़ेंगे। हम्म, एंड, uh, यहाँ पे टी क्या है, राउंड के काउंट है, जो स्टेप नंबर था ना आपने देखा 80 राउंड थे, तो स्मॉल टी जो सफिक्स में अगर किसी में लगा हुआ है तो वो राउंड कांस्टेंट वो काउंट है। नाउ इसमें जो, uh, ऑपरेशंस हैं, let's talk about those operation. C H, C H, E F G, इसका मीनिंग है ई एंड ऑपरेशन, मतलब ई का जो कंटेंट है उसका एंड एंड परफॉर्म होगा एफ के साथ, एंड then इसके आउटपुट का एक्सॉर होना है not E and जी। ठीक है, तो ये तो है आपका सी एच ऑपरेशन का मीनिंग, ई और एफ का एंड ऑपरेशन और ई के नेगेशन का एंड करना है जी के साथ में, और फिर फाइनली जो आउटपुट आएगा इनका 64 बिट का, उनका एक्सॉर ऑपरेशन कर लेना है। तो ये बिट वाइज ऑपरेशन है। Then एक और ऑपरेशन जो मैंने लिखा था M A J A B C, इसका मतलब है A and B, sorry And then XOR A and C, ये ए बी सी आपके स्मॉल रजिस्टर कंटेंट है और एंड ऑपरेशन आप जानते हैं, XOR B and C, ठीक है, ये आपका एम ए जे ऑपरेशन है। Then जो सिग्मा ऑपरेशन जो बताया था मैंने, सिग्मा जीरो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व ए, तो ये एक्चुअली एक रोटेशन ऑपरेशंस का कलेक्शन है। तो ये है R O T R twenty eight A plus R O T R thirty four A plus R O T R thirty nine A. Okay, तो ये जो सिग्मा ऑपरेशन है, इस ये एक्चुअली एक सिंबल है सिंपली इस सेट ऑफ ऑपरेशंस का। Now R O T R actually क्या है, आर ओ टी है रोटेशन और राइट, सो ये राइट साइड रोटेशन है, सर्कुलर शिफ्ट रोटेशन है। ओके, और कितना रोटेशन होना है वो ये नंबर बताता है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे R O T R twenty eight A का मतलब है कि ए जो रजिस्टर है उसके कंटेंट को सर्कुलर शिफ्ट करना है राइट साइड। ये आप मानते हैं ये लेफ्ट साइड होती है और इस साइड राइट साइड होती है, तो राइट साइड शिफ्ट करना है ट्वेंटी एट बिट्स, और जो भी आउटपुट आएगा that will be the output of this one. मतलब एक रजिस्टर के रजिस्टर ए के कंटेंट को लेकर के twenty eight bit right side shift कर लेना है सर्कुलर वे में, तो जो आउटपुट आएगा वो ले लेना है। Then, uh, sorry ये प्लस नहीं है, एक्सॉर ऑपरेशन है। ओके, then, uh, are को ही आपको ए के कंटेंट को इस बार थर्टी फोर बिट का रोटेशन करना है और ए के कंटेंट को थर्टी नाइन बिट का कंटेंट, uh, रोटेशन करना है, और फिर जो इनके आउटपुट्स आएँगे उनको एक्सॉर कर देना है, और वो जो आउटपुट होगा that will be the output of this operation. So this is the meaning of this operation. Then एक और रोटेशन ऑपरेशन था, वो भी ऐसा ही है लेकिन उसमें रोटेशन के काउंट बदल जाएँगे। सो, uh, वन का मतलब सिर्फ इसको आइडेंटिफिकेशन के लिए यहाँ जीरो है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व एंड ई, ये ई के ऊपर परफॉर्म हो रहा है रोटेशन ऑपरेशन, और इसका मतलब है आर ओ टी आर फोर्टीन, मतलब ई को फोर्टीन बिट से राइट, अ, सर्कुलर शिफ्ट करके राइट साइड रोटेट करना है। Then अगला जो रोटेशन है वो एटीन बिट का है ई पर ही, plus R O T R forty one, और ये ई पर फोर्टी वन बिट का रोटेशन है। ये इस ऑपरेशन का इसका मतलब है। ओके, बाकी, अ, ठीक है, तो ये ऑपरेशंस हैं जो आपके आ, हर राउंड में परफॉर्म होते हैं। ओके, सो आप देख सकते हैं सी, अब आप you can understand कि सी एच में ई एफ जी किया, ई एफ जी का सी एच किया, then उसमें एच ऐड किया, और ये जो आउटपुट आया उस आउटपुट को आपने सिग्मा के आउटपुट, सिग्मा ई जो है इस पर ऐड, इसके आउटपुट के साथ ऐड किया। सो ये जो ऐड करने के बाद डब्ल्यू टी और के टी ऐड कर लेना है और ये आउटपुट आ गया आपका टी वन, और ये टी वन फिर बाद में इसके साथ ऐड हो रहा है क्योंकि ई की वैल्यू निकालनी है तो ई इक्वल टू क्या था, ए प्लस टी वन जो मैंने लिखा हुआ था, तो ये टी वन ये है और ये ए की वैल्यू जो है यहाँ से आ रही है। ठीक है, ए की value T one plus T two है, सो सॉरी ये टी वन टी टू है आपका, और टी टू आपका है as per the equation T two की जो वैल्यू है वो है ए पर सिग्मा ऑपरेशन परफॉर्म होना है, then उसके साथ मेजोरिटी का जो आउटपुट आउटपुट आएगा वो दोनों ऐड हो जाने हैं। तो ये दोनों ऐड होकर के ये आपके जा कर के टी वन के साथ ऐड होगा, टी टू टी वन से, तो आपको ए मिल जाएगा। और ई आप देख रहे हैं ई कैसे आया हुआ है, ई में डी की वैल्यू लेना है, ये जो डी की वैल्यू आई और उसके साथ टी वन को ऐड कर लेना है और जो आउटपुट आएगा वो ई में चला जाएगा। So this is how the operation is being done. ठीक है, हर राउंड में जो आपने 80 राउंड्स देखे थे, तो दिस इज द, जैसे ये राउंड, ये round, all rounds have this structure. Now K T के बारे में बात कर चुके हैं हम, डब्ल्यू टी के बारे में बात नहीं की कि डब्ल्यू टी कैसे जनरेट होता है। सो डब्ल्यू टी आपके मैसेज से जनरेट होता है, you can see like see here, I will write the formula, ज़्यादा अंडरस्टैंडेबल है। सो डब्ल्यू जो है आपके डब्ल्यू की इनिशियल जो वैल्यूज हैं वो आपके एम आई से आती हैं, तो डब्ल्यू वर्ड साइज के अकॉर्डिंग आएगा। तो आपका चूंकि इस SHA 256 में वर्ड साइज जो है 512 में वर्ड साइज 64 बिट का है, तो आपका जो मैसेज है उसमें भी 64 वर्ड्स हैं, तो आप मैसेज को 64 बिट की यूनिट में बना बांट लेंगे और आपको वर्ड्स मिल जाएंगे। तो पहले 64 बिट जो है ना आपके डब्ल्यू जीरो हो गया, अगला 64 डब्ल्यू वन हो गया एंड सो ऑन, और लास्ट जो 64 बिट है वो डब्ल्यू फिफ्टीन हो गया, और W zero, W one, W two up to W fifteen ये कंप्यूट, ये यूज होते हैं फर्दर डब्ल्यू टीज काउंट करने के लिए, क्योंकि आपको डब्ल्यू सिक्सटीन से डब्ल्यू सेवेंटी नाइन तक टोटल 80 वर्ड्स चाहिए। तो 16 वर्ड्स तो आपके पहले मैसेज ब्लॉक से, जो इनिशियल जो मैसेज ब्लॉक है, मैसेज ब्लॉक जो भी इनपुट में आ रहा है उससे मिल जाएंगे पहले 16, फिर अगले 16, फिर वो उसके अगले 16 आपस में प्रीवियसली 16 के ग्रुप से डिराइव होते हैं। ओके, तो उसके लिए फॉर्मूला है, let me write the formula for W T.
तो डब्ल्यू टी का भी फॉर्मूला कॉम्प्लेक्स है, हालाँकि इनको याद रखना मुश्किल है, but, uh, you have to do, do that. W T is equal to sigma, again एक और ऑपरेशन हम लिखने जा रहे हैं, सिग्मा वन, इसका मीनिंग हम बताएँगे अभी, sigma one five hundred twelve W T minus two. Okay, so ये sigma operation W T minus two पर लगेगा, then, uh, plus W T minus seven as it is plus sigma zero five hundred twelve, sorry, and, uh, ये, uh, operation W T minus fifteen पर लगना है, plus W T minus sixteen add होगा। So this is the formula जिसमें आप, uh, जिस राउंड के लिए भी कैलकुलेट कर रहे हैं टी की वैल्यू राउंड, uh, राउंड के लिए वो ये राउंड वैल्यू है, ठीक है, राउंड नंबर। तो आप राउंड नंबर जो इंट्रोड्यूस, uh, जो भी देंगे उसके अकॉर्डिंग जिस राउंड के लिए चाहिए उसके लिए वैल्यूज आपको मिल जाएँगी। नाउ इसमें दो इंटरेस्ट, दो नई चीज़ें हैं, ये जो ऑपरेशंस क्या हैं, तो अगेन ये भी रोटेशन ऑपरेशंस के ग्रुप हैं जैसे सिग्मा थे, बट रोटेशंस की काउंट अलग है। आ, इसमें दोनों तरीके के रोटेशंस हैं, लेफ्ट शिफ्ट भी है और राइट शिफ्ट भी है। तो let me write sigma one, so sorry first sigma zero five hundred twelve and X, suppose X इसके लिए इनपुट है, तो, अ, ये इसका मतलब है कि पहले आप एक्स को रोटेट करिए राइट साइड में सर्कुलर में वन बिट का आउटपुट ले लीजिए, प्लस अगला इसके साथ एडिशन, अ, जो करना है वो है रोटेट आर एट बिट का एक्स पर plus S H R seven bit X. और एस एच आर क्या है, लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेशन है इतने बिट्स का, एक्स में लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेशन करना है आपको सेवन बिट का इस केस में, ठीक है। जो नंबर लिखा है वो नंबर बताता है कि कितने ऑपरेशन करना है। और इसमें जीरोज की जो पैडिंग हुई ये सर्कुलर शिफ्ट नहीं है, ठीक है। तो इसमें जब आप बिट्स को लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हैं तो क्या होगा, right side empty space create होगा, तो राइट साइड से आपको जीरो सेंड करना पड़ेंगे, जीरो फिल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसमें जब राइट साइड शिफ्ट करेंगे तो लेफ्ट साइड से सेवन जीरो इंट्रोड्यूस हो जाएँगे एक्स में, जो भी होगा एक्स की वैल्यू उसमें, और फिर इनके जो आउटपुट्स आएँगे उनको ऐड कर दिया जाएगा। ओके, एंड अगला जो सिग्मा वन है आपका, sigma one five hundred twelve X, again वो भी ऐसा ही ऑपरेशन है, बस रोटेशंस की काउंट अलग है। R O T R nineteen bit का रोटेशन है एक्स में, plus R O T R यहाँ 61 बिट का रोटेशन है एक्स के ऊपर, प्लस एस एच आर यहाँ पर 6 बिट का रोटेशन है एक्स के ऊपर। तो ये दो ऑपरेशंस हैं, तो ये रोटेशन ऑपरेशंस करके ये वैल्यूज निकाली जाती हैं। और ये आप देखेंगे sigma zero W T minus fifteen पर लगने वाला है और ये sigma one W T minus two पर लगेगा। तो एक्स की वैल्यू आपकी यहाँ, आ, इस केस में डब्ल्यू टी माइनस फिफ्टीन रहने वाली है, ठीक है। और यहाँ जो ये जो एक्स है आपका ये डब्ल्यू टी माइनस टू है। हम्म? तो इस तरीके से ये मैसेज शेड्यूल जनरेट होते हैं और फाइनली आपका जो आउटपुट आएगा वो 512 बिट का जो आउटपुट होगा that will be your final hash value, ठीक है। So this was your hash algorithm. Okay, so currently, S H A two, हालांकि एस एच ए वन भी, uh, उसमें कुछ वीकनेस मिली है, but, uh, some time S H A one is also being use, some people are using, uh, क्योंकि कोई सिग्निफिकेंट जो, जो बुक जो आप डिस्कस यूज कर रेफर कर रहे हैं उस बुक की राइटिंग तक एस एच ए वन में अभी भी कोई स्ट्रॉन्ग, uh, जो सिग्निफिकेंट वीकनेस हो, थ्योरेटिकली वीकनेस और एक प्रैक्टिकल वीकनेस दोनों में डिफरेंस होता है। तो S H A one is being used, uh, in some application still, S H A two is also being used and S H A three also have been identified. Okay, but S H A three अभी उतना अडॉप्ट नहीं हुआ है, some people have adopted. And जहाँ तक सिक्योरिटी की बात है, S H A two and S H A three all are secure currently. S H A one में कुछ थ्योरेटिकल वीकनेस मिली थी जिसके बारे में बात कर चुके हैं, क्या वीकनेस थी वो हम डिटेल में नहीं गए। Okay, so this was S H A two algorithm. तो अभी तक हमने ये जो एल्गोरिथम डिस्कस किया that was, uh, so S H A जो हैश फंक्शंस हैं आपके एक्चुअली दो तरीके के होते हैं। जो क्रिप्टोग्राफिक हैश फंक्शंस हैं, there are two type of cryptographic hash function. एक होता है कीलेस, जिसमें की हम नहीं देते हैं, कोई भी की नहीं होती है। सो एस एच ए वन आपका जो है और एम डी फाइव, ये सब क्या है, कीलेस हैश फंक्शंस हैं। एस एच ए पूरी family of S H A functions and M D five ये आपके कीलेस हैश फंक्शन है, क्योंकि इसमें कोई सीक्रेट की आप इनपुट नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग कीड हैश फंक्शंस की बात करेंगे, जिसमें हम सीक्रेट की भी इनपुट करते हैं। ओके, तो ये जो कीलेस हैश फंक्शन है इनका इस्तेमाल केवल मैसेज इंटीग्रिटी चेकिंग के लिए इस्तेमाल होता है। ओके, मैसेज इंटीग्रिटी, तो मैसेज से रिलेटेड एक्चुअली दो चीज़ें हम वेरीफाई करना चाहते हैं। जब आप लेट से मान लीजिए एक मैसेज रिसीवर पर आपको suppose you are a receiver और आपको एक मैसेज मिला और उसके साथ हैश वैल्यू मिली, तो एक तो ऑप्शन है कि आप मैसेज का फिर से हैश कर लिए, और इन दोनों एच को मिला लीजिए, ये भी तो एच ही है ना, तो you can call it H dash. तो एच डैश और एच को मिला लीजिए, अगर दोनों इक्वल है इसका मतलब आपने मैसेज एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि मैसेज ओके है, और अगर इक्वल नहीं है इसका मतलब मैसेज में चेंज हुआ है तो आप मैसेज को डिस्कार्ड कर देते हैं। So this is called message integrity checking. तो आप मैसेज की इंटीग्रिटी इस तरीके से चेक करते हैं। लेकिन इसमें जो मैसेज और हैश वैल्यू आपको दी गई है, आप इसके सोर्स को वेरीफाई नहीं कर सकते कि who have, uh, send this to me, क्योंकि हो सकता है कि, uh, जब जो सेंडर आपका था, let's say Alice is the sender, और एलिस ने एम और एच भेजा आपको, लेकिन हो सकता है कि बीच में अटैकर जो है ईव, उसने क्या किया, इसको चैनल से हटा दिया और एक नया मैसेज और एक हैश फंक्शन निकाल के, जो हैश फंक्शन ए इस्तेमाल कर रहा था, that means Alice इस्तेमाल कर रही थी, वही हैश फंक्शन लिया उसने, मैसेज और हैश दोनों बदल दिए और अब आपको भेज दिया। तो अब चूँकि मैसेज और हैश आपके पास आए हुए हैं तो मैसेज भी, अ, के करस्पॉन्डिंग ये हैश करेक्ट है, तो यहाँ पर ये आपका कंपैरिजन, अ, करेक्ट आएगा। That means आप जो या इस फंक्शन का यहाँ हैश निकालेंगे और एक एच डैश जो भेजा गया आपको वो मैच कर जाएँगे, है ना। और आप हो सकता है इसे रॉन्गली इस मैसेज को एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन ये मैसेज आपको मालूम है कि एलिस से नहीं आया है क्योंकि ई, ये मैसेज ईव से आया हुआ है। तो एक्चुअली क्या था कि जनरली हम मैसेज इंटीग्रिटी में मानते हैं कि एम को इसके साथ छेड़छाड़, छेड़छाड़ हुई है तो हम पता कर लेते हैं, लेकिन एम और एच दोनों बदल दिए गए तो आप नहीं पता कर सकते, है ना, कि ये एम और एच आप मान के चलेंगे कि एलिस से आया है, आप यही मान के चल रहे हैं, but it is not so, ये आया है ईव से क्योंकि दोनों चीज़ें बदल दी गई हैं। तो इस प्रॉब्लम को रोकने के लिए हम फिर क्या करते हैं, एक की का एक कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करते हैं। सो हम शेयर्ड की इस्तेमाल करेंगे, लेकिन अभी तक हमने जो SHA और एम डी फाइव ये देखे थे इसमें की का प्रोविजन नहीं है इस फंक्शन में। तो इस प्रॉब्लम को रोकने के लिए हम सोर्स को भी अब वेरीफाई करना चाहते हैं कि जो एम और एच हमें मिला है ये सोर्स करेक्ट है कि नहीं है, मतलब जिस सोर्स से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एल एस से आ रहा है वो एल एस से ही आया है कि नहीं आया है। तो इसके लिए ज़रूरी है ओबियसली हम की का कॉन्सेप्ट डालते हैं। तो जो अब हम हैश फंक्शन पढ़ेंगे अगला, जिसे हम जनरली इस केस में मैक बोलते हैं, तो मैक में क्या होता है, एक आपका मैसेज भी होगा और एक की भी होगी, ठीक है। तो जो मैक है ये आपके कीड हैश फंक्शंस होते हैं। सो नेक्स्ट क्लास में हम मैक के बारे में बात करेंगे और एक एल्गोरिथम डिस्कस करेंगे that is called H MAC. तो एच मैक भी एक्चुअली क्या करती है, एक्चुअली हम इन्हीं में से कोई एक एल्गोरिथम इस्तेमाल करके ये एल्गोरिथम बना लेते हैं। सो एच मैक, आ, कोई नई हैश एल्गोरिथम नहीं है, सिर्फ हम क्या करते हैं इन कीलेड, कीलेस हैश फंक्शन को इस तरीके से अडॉप्ट करते हैं कि हम उसमें साथ में की भी इंट्रोड्यूस करते हैं अपनी तरफ से। सो जब मैसेज में अब आपके हैश फंक्शन के साथ की भी आ जाएगी तो आपका hash function keyless keyed hash function कहलाएगा, ये कीड हैश फंक्शन। और कीड हैश फंक्शन आपको दोनों चीज़ें ऑफर करेगा, मैसेज इंटीग्रिटी भी आपको वेरीफाई कराएगा और मैसेज का सोर्स भी आप वेरीफाई कर पाएँगे, ठीक है। सो, uh, मैक, इसको हम बोलते हैं मैसेज ऑथेंटिकेशन कोड। इसका जो आउटपुट आएगा मैक का, इसे हम मैसेज ऑथेंटिकेशन कोड बोलेंगे। So we will discuss it in next class, ठीक है।
ठीक है, सो ध्यान रखना है कीलेस हैश फंक्शन का जो आउटपुट आता है हम उसे जनरली मैसेज डाइजेस्ट उसके लिए टर्म इस्तेमाल करते हैं, मैसेज डाइजेस्ट या हैश वैल्यू। और यहाँ जो आउटपुट आता है कीड हैश फंक्शन का, जिसमें की इनपुट की है, तो हम आ, उसके आउटपुट को मैक बोलते हैं। ओके, तो यहाँ थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि की कीड हैश फंक्शन को भी हम मैक बोलते हैं और उसके आउटपुट को भी एम ए सी मैक से ही रिप्रेजेंट करते हैं। तो वो कॉन्टेक्स्ट में आपको क्लियर हो जाएगा कि हम एल्गोरिथम की बात कर रहे हैं या एल्गोरिथम के आउटपुट की बात कर रहे हैं। ओके, सो अनफॉर्चुनेटली दोनों के लिए टर्म मैक इस्तेमाल होती है, आउटपुट के लिए भी और एल्गोरिथम के लिए भी। यहाँ डिस्टिंक्शन है अलग। हैश एल्गोरिथम जो आपका कीलेस हैश फंक्शन है उसे हैश एल्गोरिथम बोलते हैं और उसके आउटपुट को मैसेज डाइजेस्ट या हैश वैल्यू बोलते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा थोड़ा नहीं है। So we will discuss this in next class. कोई क्वेश्चन आपका? Okay, so let me close और से।